Hello friends, welcome to another video. This video is a part of 18 of our chess series. तो chess series का 18 पार्ट है, मैंने 17 पार्ट कल ही बनाया था, आपको पता होगा, आपने देखा होगा तो शायद। अब इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, मैंने अपना वी एस कोड तो ओपन कर दिया है। इस वी एस कोड के अंदर हम अपन लोग जो फाइल के नाम है वो सही करने वाले हैं। फाइल के नाम सही करना बहुत ही ज़रूरी था, स्ट्रक्चर देना बहुत ही ज़रूरी था, वरना ये mapping underscore O P dot J S तो सही नहीं लगती। इसलिए मैं फ़ाइल का नाम ढंग से दूंगा और उसके बाद हम शुरू करेंगे थोड़ा काम। ओके चलिए, तो पहले मैं फ़ाइल का नाम सही से दे देता हूँ। तो हम पहले देखते हैं कि मो mapping O P dot J S करता क्या है। पहले मैं ये देख लेता हूँ mapping O P dot J S क्या करता है। तो ये सेम फाइल है मेरे ख्याल से, आ, सेम फाइल लगती है यार। हम्म, ये और ये, ये दोनों फाइल सेम है। ओके, तो स्क्वायर डॉट जे एस मैंने बनाई ही क्यों मेरे ख्याल से। ओके, तो मैं टर्मिनल में जाता हूँ और जो भी मैंने चेंजेस किए थे वो सारे के सारे मैं मिटा देना चाहता हूँ। अब देखता हूँ, इसको रिफ़्रेश करता हूँ। ओके, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो पहले, सबसे पहले मैं एक चीज़ करना चाहूँगा, सबसे पहले वो ये है कि एक नया फोल्डर बनाऊंगा क्लासेस नाम का। अब क्लासेस नाम के फोल्डर के अंदर हम सारे के सारे जो भी क्लास हम यूज़ करने वाला है, जैसे कि स्क्वायर डॉट जे एस हम यूज़ करने वाला है, स्क्वायर क्लास, ओके, तो उसकी फाइल को मैं रखूँगा उसके अंदर और फिर क्लास को एक्सपोर्ट कराऊंगा और दूसरी फाइल से मैं इंपोर्ट कराऊंगा और ऐसे यूज़ करूंगा। तो ये देखो आप, मैंने अभी एक फाइल खोल के रखी है mapping dot O P dot J S, इसको मैं अभी के लिए डिलीट कर देता हूँ यार, ये कोई काम की नहीं है मुझे ऐसा लगता है। ओके, तो ये आपको फाइल दिख रही है अभी, ओके, स्क्रीन पे। इसके अंदर एक क्लास है, आप देख सकते हो, class square, okay, each square करके मैंने क्लास दिया है। और इसके अंदर मैं मेन मैप भी बना रहा हूँ। मेन मैप क्या है, मैंने आपको बताया था Last Video में कि हम डेटा से यूआई को जनरेट करने वाले हैं। हालांकि वीडियो की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर भी आपको समझ में आया, ऐसा तो था ही, ठीक है, कि हम डेटा से यूआई जनरेट करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं एक क्लास बनाना चाहता हूँ जहाँ पर सिर्फ क्लास रखूँगा, सिर्फ स्क्वायर नाम का क्लास रखूँगा और कोई भी चीज़ मैं रखना नहीं चाहता इस फाइल के अंदर। तो मैं एक नई फाइल बना देता हूँ। क्लास नाम का एक फोल्डर तो मैंने बना ही दिया है, इसके अंदर एक नई फाइल बना देता हूँ जिसका नाम होगा square O square underscore class dot J S. Okay, इसके अंदर सिर्फ क्लास का कोड होगा। तो क्लास का कोड सारा का सारा निकालता हूँ, कंट्रोल एक्स, और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। और भी एक चीज़, आगे भी मैंने काफ़ी सारी कमेंट करके रखी है, इसको भी मैं हटा देता हूँ और इसके अंदर डाल देता हूँ। वो क्लास की डिटेल है और कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी अपन को रखना चाहिए वहाँ पर, तो मैंने रख दिया है। ओके, और कौन सी चीज़ है जो मुझे टेक केयर करनी चाहिए, मुझे देख लेने दो। अब आप देखना, जैसे मैं ओपन करूंगा अपना ब्राउज़र, एरर आनी है।
मैंने देखना है ब्राउज़र ओपन करना, देखो कुछ भी नहीं आ रहा, रेंडर ही नहीं हो रहा भाई। कंसोल में जाऊंगा तो एरर होगी, square is not defined. Okay, होगा ही एरर क्योंकि मैंने स्क्वायर क्लास ही निकाल दिया उसके अंदर से, तो एरर तो आनी है। अब मैं स्क्वायर क्लास को एक्सपोर्ट कराऊंगा यहाँ से, इस क्लास फाइल से, जो कि मैंने क्लासेस नाम के फोल्डर के अंदर रखी है, और इसको वहाँ पर मैपिंग डॉट ओ पी के अंदर इंपोर्ट करता हूँ। ओके, अब मैं देखता हूँ कि कैसे एक्सपोर्ट करता है फाइल को, क्लास को। How to export a class in JavaScript, तो यहाँ पर मुझे देखना पड़ेगा। और एक्सपोर्ट क्लास एम्प्लॉय ऐसे करके आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। ओके, तो ऐसे अगर मैं कर सकता हूँ एक्सपोर्ट, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा ना एक्सपोर्ट क्लास स्क्वायर। ओके, हो गया एक्सपोर्ट। अब इंपोर्ट कैसे करेंगे, तो आप ऐसे ही भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करा सकते हो क्लास को, लेकिन मैं वैसे नहीं कराना चाहता। इंपोर्ट एम्प्लॉय फ्रॉम ओके, तो ऐसे आप इंपोर्ट कर सकते हो। और एक्सपोर्ट मैंने जो किया था तो स्क्वायर था। ओके, तो इसके अंदर मैं इंपोर्ट कैसे कराऊंगा क्लास को, यहाँ पर मैंने लिख देता हूँ इसके ऊपर इंपोर्टिंग स्क्वायर क्लास, तो square class from class folder अभी के लिए लिख देता हूँ, जिससे अपन को पता चले कि हम कर क्या रहे हैं। ओके, इंपोर्ट और क्लास का नाम था स्क्वायर, मैंने कैपिटल में नहीं रखा होगा, नहीं रखा, रखा है भाई, रखा है। <laughs> ओके, तो मैं कैपिटल में रख देता हूँ। इंपोर्ट स्क्वायर फ्रॉम लिखूंगा, सिंटैक्स एरर आ रही है, देखना पड़ेगा यार, देखना पड़ेगा। फ्रॉम, ओके, तो मुझे ऐसे करना पड़ेगा कुछ। यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट की ज़रूरत है, ना कि स्ट्रिंग वाले आ, उसकी। ओके, कोट्स की ज़रूरत नहीं है, सॉरी। फ्रॉम यहाँ पर मैं करूँगा क्लासेस में से और स्क्वायर क्लास में से, मुझे यहाँ से इंपोर्ट करना है। अब शायद एरर नहीं आनी चाहिए, मैं रिलोड करता हूँ। एरर तो आ रही है, फिर भी देखता है कौन सी एरर है। स्क्वायर डॉट क्लास तो ओपन ही नहीं हो रहा भाई, ये ऐसा बोल रहा है। स्क्वायर डॉट क्लास ओपन क्यों नहीं हो रहा? Fail to load resource the server respond with the status of zero. क्यों भाई ओपन क्यों नहीं हो रहा? नो सोर्स, तो ये ओपी के अंदर दिख रहा है ना इसलिए। अच्छा, ओपी के अंदर मैंने नहीं बनाया, अरे ओपी के अंदर ही तो है। डॉट स्लैश क्लासेस, इसके अंदर ही तो हूँ मैं, डॉट क्लासेस में कर रहा हूँ और उसके अंदर स्क्वायर क्लास करके एक फाइल है। ओके, उसमें से इंपोर्ट करा रहा हूँ। यहाँ पर लिखूंगा डॉट जी एस, अब देखते हैं। ओके, तो डॉट जी एस लिखना चाहिए था, डॉट जी एस के बिना काम नहीं करता। डॉट जी एस लिखना पहली बात, ओके, पहली नहीं लास्ट बात, आखिरी बात। <laughs> तो स्क्वायर क्लास यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो गया है और यहाँ पर इंपोर्ट हो गया है। ओके, मैपिंग ओओपी के अंदर। अब मैपिंग ओओपी के अंदर हम इस डेटा को भी मैनिपुलेट कर रहा है मैपिंग। तो यहाँ पर मैं इसका नाम थोड़ा दूसरा रखना चाहूँगा। इसका नाम मैं रखता हूँ इनिशियल।
Initial underscore mapping, initial mapping, okay नाम तो सही है वैसे। तो ये इनिशियल मैपिंग करके हो जाएगा फाइल। ओके, अब भी कोई ना कोई एरर आएगी क्योंकि मैंने ना मैपिंग ओओपी कहाँ से कहीं से इंपोर्ट किया होगा, इसलिए वहाँ पर एरर आ रही है। ओके, तो वो भी हम सॉल्व करेंगे। पहले मैं देखता हूँ कहाँ पर मैंने इंपोर्ट किया था। क्लास को हटा देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। रेंडर HTML की ज़रूरत है, लेकिन इनिशियल मैप में से मैंने एक्सपोर्ट करना है इसको। ओके, तो import star as silicon from render dot H T M L, ये तो सही है, मतलब ये तो काफ़ी सही है। और import from export dot functions dot J S, और एक्सपोर्ट फंक्शंस के अंदर से हमने किया है। ओके, तो कहाँ पर एरर आ रही है, कहाँ पर एरर आ रही है मेरे भाई? ओके, तो error index dot H T M L के अंदर आ रही है। इसको मैं हटा के नाम रख देता हूँ जो भी था अपना, इनिशियल मैपिंग, वो सही लगता है यार, नाम ना सही होना चाहिए यस, वरना बहुत कन्फ्यूजन होती है। मैं सच बोलता हूँ, बहुत कन्फ्यूजन होती है, बहुत सच बोलता हूँ, ठीक है। अभी कौन सी चीज़ मुझे करनी चाहिए, तो यहाँ पर रेंडर होके आ जाएगी सारी चीज़ें, ऐसे तो आ रही है। Okay, render H T M L dot J S ये रेंडर कराता है सारी फाइलों को, और इस फंक्शन को ही मैंने एक्सपोर्ट करके इनिशियल मैपिंग के अंदर ला दिया था। ओके, तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है पता है आपको? Render dot H T M L dot J S है ना, इसके अंदर मुझे इस ऑब्जेक्ट को, मेन मैप नाम के ऑब्जेक्ट को, मेन मैप पता है आपको क्या है, ये जो मेन मैप है ना, उस ऑब्जेक्ट को मुझे इंपोर्ट कराना चाहिए उसके अंदर। ओके, तो वो मुझे कराना चाहिए था, ना कि वो फंक्शन मुझे एक्सपोर्ट कराना चाहिए था। तो मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट वाली लाइन ही निकाल देता हूँ, यहाँ पर एक्सपोर्ट वाली लाइन निकाल देता हूँ। इंपोर्ट कराता है हम एक्सपोर्ट वाले जो फंक्शंस है, ऐड पॉन वाला फंक्शन, उसको हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट कराते हैं। ओके, लेकिन ये नहीं होना चाहिए था। ओके, रेंडर HTML. अब ये export function dot J S है, हर एक पीस के लिए मैं अलग अलग फंक्शंस बनाना चाहता हूँ, तो मैं एक नया फोल्डर बना देता हूँ इसी के अंदर। इसी के अंदर मैं एक नया फोल्डर बनाऊंगा, functions underscore of underscore pieces. Okay, तो ये यहाँ पर सारी फंक्शंस की फाइलें रहेगी। अब फंक्शंस की फाइलों को सबसे पहले एक फंक्शंस की फाइल है ये, नहीं ये नहीं है, add pawn image to location वाली जो फाइल थी वो। तो यहाँ पर मैंने पॉन का सारा फंक्शंस डाल के रखा है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा pawn underscore function. Okay, function, अरे भाई जाना तू, तू भी जा भाई, पॉन फंक्शन। और यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, स्पेलिंग में पॉन अंडरस्कोर फ़ंक्शन, इसको मैं यहाँ पर फ़ंक्शंस ऑफ़ पीसीस के अंदर डाल देता हूँ। और अब मुझे वहाँ पर भी पाथ चेंज करना पड़ेगा अपने रेंडर HTML के अंदर। तो पाथ चेंज करके मैं लिख देता हूँ डॉट डॉट स्टार या फिर dot star functions of piece और इसके अंदर pawn function dot G S भी करना पड़ेगा। जी एस करना मत भूलना वरना एरर आएगी, फिर आप मुझे बोलोगे यार एरर आ रहा है। Silicon dot render U I is not a function. Okay, तो यहाँ पर कहाँ पर पता है, इनिशियल मैपिंग के अंदर मैं जहाँ पर इंपोर्ट करवा रहा था, अब मुझे इसको इंपोर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब मुझे एक्सपोर्ट करना है इस चीज़ को, तो एक्सपोर्ट कैसे करूँगा? तो अभी मुझे पूरा का पूरा एक अरे एक्सपोर्ट करना है। अब अरे कैसे एक्सपोर्ट करते हैं वो भी देखना पड़ेगा मुझे। क्या सारी चीज़ें, सारे सिंटैक्स मुझे याद नहीं रहता। ओके, मैं सीधा बोलता हूँ, मैं अगर मुझे याद नहीं रहता मैं मैं गूगल कर देता हूँ how to export a array from JavaScript. Okay, export कैसे करें एरे को, export name, export dot names या फिर export let array, import array और एक्सपोर्ट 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 मेरे ख्याल से कहीं पे और होगा। एक्सपोर्ट कैसे करें अरे को? ओके, रेंडर HTML के अंदर मैं इंपोर्ट कराऊंगा इसको, import main map from initial mapping dot G S. अभी भी कुछ नहीं हो रहा। मेन मैप तो आ गया भाई, लेकिन कंसोल डॉट लॉग तो करना पड़ेगा ना कि मेन मैप आया कि नहीं। एरर नहीं आई, ये तो आ ही गया होगा, देख लेते हैं यार। नहीं यार नहीं आया, क्यों नहीं आया मेन मैप, क्यों नहीं आया भाई, क्यों नहीं आया? कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। ओके ओके ओके, समझ गया। तो प्रॉब्लम क्या आ रही थी मुझे अब पता चल गया है कि प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि मुझे index dot H T M L के अंदर एक फाइल इंक्लूड करनी पड़ेगी render dot H T M L, मैं भूल ही गया था। ओके, होता है यार, अभी काम करना चाहिए मेरे भाई। हाँ अब काम कर रहा है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर कंसोल के अंदर पूरा का पूरा जो अपना मेन मैप वाला है वो प्रिंट होके आ गया है। ओके, और ये काफ़ी ज़रूरी था मेरे लिए। अब मैं क्या करूँगा, जल्दी से फंक्शन को कॉल कराऊंगा। मेन मैप तो मुझे मिल गया, मेन मैप वाला डेटा मिल गया है। अब मैं डेटा में से यूआई जनरेट करूँगा, मज़ा आएगा। चलिए, तो इसको मुझे लास्ट में रखना पड़ेगा मेरे ख्याल से, कोई बात नहीं, इस लाइन को ही कट कर देता हूँ। कंट्रोल एक्स, कंट्रोल एक्स और कंट्रोल वी। ओके, और यहाँ पर मैं लिखूंगा रेंडर यूआई और मेन मैप।
अब हो जाना चाहिए सारा चीज़ें रेंडर। ओके, अब हमारे पास एक ही मैन मैप है, मतलब एक ही डेटा होना चाहिए हर एक इंसान के लिए। अगर आप खेलते हो chess, आपके लिए एक अलग एरे होगा, मेरे लिए एक अलग एरे होगा, दूसरे के लिए एक अलग एरे होगा, ठीक है। हर एक इंसान के लिए मैं अलग एरे देना चाहता हूँ और वो मैंने कर दिया है, मैंने काफ़ी काफ़ी अच्छी तरह से कर दिया है। ओके, अब देखता हूँ, रिलोड करते हैं तो सारी चीज़ें आ गई है। और अब हम थोड़ा फाइल स्ट्रक्चर देखें, सारा चीज़ों को क्लोज करके इंडेक्स HTML को, किंग को रहने देते हैं, इंडेक्स HTML किंग है इसलिए। और बाकी सारी चीज़ें मैं देखूँ तो OOP के अंदर क्लासेस है, उसके अंदर स्क्वायर डॉट क्लास है, फंक्शन ऑफ पीसेस है, उसके अंदर पॉन है, इनिशियल मैप है, init my board dot J S है, ये कोई काम का नहीं है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये भी कोई काम का नहीं है, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। काम का था या नहीं था? नहीं था, नहीं था, कोई काम का नहीं है। ओके, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। अब मैं देखता हूँ सारी चीज़ें सही चल रही हैं। कंसोल में देख लेता हूँ एक बार, कोई प्रॉब्लम आ रही है नहीं आ रही भाई, ये तो सारा कंसोल डॉट लॉग हो रहा है और कुछ नहीं है, ठीक है। और वो लॉग भी यहीं होगा, control F console dot log. Okay, समझ गया मैं क्या प्रॉब्लम थी। तो आई होप आपने भी अपनी फाइल की सिस्टम जो भी थी वो चेंज कर दी होगी। मुझे पता है कि मैं बहुत छोटे-छोटे वीडियोस बनाता हूँ और आपको लग सकता है कि ये क्या वीडियोस बना रहा है, यार मेन कंटेंट पे शिफ्ट करो ना, मेन कंटेंट पे शिफ्ट करो। अरे आऊँगा भाई, मेन कंटेंट पे आऊँगा, लेकिन ये छोटी-छोटी चीज़ें बहुत मैटर करती है। वैसे ही रहने दिया होता जैसे था मेरा फाइल सिस्टम तो बहुत प्रॉब्लम आनी थी फ्यूचर में, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आनी थी, इसलिए मैंने चेंज कर दिया है सारा का सारा नेम और वो सारी चीज़ें। Okay, thank you for watching this video, I will see you next time. Channel को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना वीडियो को, शेयर करना दबा के। बाय।